Nepal women's T twenty cover करेंगे KPW versus LPW के बीच, लेकिन कल दो नेपाल वोमेन्स कवर किया। यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी शानदार दोनों को दोनों गया और हम लोग वन साइडेड विन किए। और मज़े की बात रही तो लगभग सेम कॉम्बिनेशन से जीएल भी हमारा यूजर्स ने ही विन किया और काफ़ी गजब मज़ा भी आया कि चलिए अच्छा जा रहा है। लगातार डोमेस्टिक मैच भी ठीक ठाक जा रहा है भगवान की कृपा से, तो उम्मीद करेंगे यह मुकाबला भी हम लोगों के लिए अच्छा जाए। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे KPW versus LPW। देखो KPW का मुकाबला कल हम लोगों ने ऑलरेडी खेल चुके हैं, तो उनका स्कोर कार्ड सिर्फ देखने से पता चल जाएगा कि इन्होंने किया क्या, क्योंकि फर्स्ट वीडियो पे कल ही हम लोगों ने इनके सारे प्लेयर के बारे में पता किया। उनके अलावा भी कोई न्यू खेलेगा तो आपका भाई उनका देगा। इनके अलावे LPW ये भी बहुत बढ़िया टीम है, इनके पास भी अच्छे खासे खिलाड़ी है जो कि बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं। उनके ऊपर नज़र डालेंगे और एक शानदार टीम बनाने का प्रयास करेंगे। देखो सिलेक्शन बेसिस के ऊपर मत जाना, जो प्लेयर बढ़िया है उनको पिक करने की कोशिश करना फैंटेसी में हमेशा, चाहे उनका पर्स एक परसेंट हो या फिर उनका सिलेक्शन एक सौ परसेंट हो, उनसे मतलब नहीं। अच्छा है तो अच्छा है, रिस्क है तो रिस्क है। तो मेरे भाई इस मुकाबले को हमारे साथ खेलना चाहते हो या फिर कोई अन्य डोमेस्टिक वोमेन टी टेन जो भी, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावे जीएल का team, pitch report, playing 11, यानी कि बेहतर से बेहतर, शानदार से शानदार टीम बनाने के लिए जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है ना मेरे भाई, सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे ही तो मैं देता हूँ। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, एकदम सिंपल है मेरे भाई। हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, पचपन पॉइंट आठ के सब्सक्राइबर के आसपास। यहीं पे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट पे लिंक होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे, ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे और बिल्कुल फ्री का फायदा आप उठा सकते हो। तो मेरे भाई यहाँ पर देखेंगे LPW वोमेन्स के टीम के ऊपर, तो यहाँ पर देख सकते हो एम राणा की बात करें, तीन ओवर डाली, फास्ट गेंदबाजी करते तेईस रन दिया, कोई विकेट नहीं। कमला जीएम की बात की, इन्होंने भी दो ओवर डाला, ठीक ठाक रिकॉर्ड है, लेकिन यहाँ से देख सकते हो दो ओवर में बाईस रन दे पहुंचे। सरस्वती पून की बात करें, बेहतरीन ऑलराउंडर है, कैप्टन बीसी दे सकते, बल्लेबाजी भी ये बीस से पच्चीस करके देगा, साथ में चार ओवर कंप्लीट करना चाहिए। हाल हालांकि यहाँ पर तीन ओवर में सोलह रन देकर एक विकेट लेगा। मधु डीसी ये भी ठीक ठाक है, डीसी है भैया, दो ओवर में सत्रह रन दिया, साथ में ये भी बल्लेबाजी कुछ हद तक कर लेता है। इनके अलावा कृतिका मरा सहनी की बात की जाए, चार ओवर में उनतीस रन देकर कोई विकेट नहीं, लेकिन चार ओवर किया अच्छा है। एस रोक्का की बात की जाए, चार ओवर सत्ताईस रन एक विकेट। सी चौधरी दो ओवर डाला, और यही है वोमेन्स में कौन कितना ओवर डाल जाए, एक्सपेरिमेंट ना होगा तो जीएल भी आ सकता है, तो एक्सपेरिमेंट ऐसे मुकाबले में होते रहते हैं। बाकी बल्लेबाजी में देखो लक्ष्मी चौधरी विकेट कीपिंग में होगा, बहुत बढ़िया फॉर्म में है और ये सबसे बेस्ट चॉइस भी होना चाहिए।
ए पुलामी मगर की बात करें बल्लेबाजी सेक्शन में चाहो तो इनके साथ जा सकते हो या फिर सरस्वती जीएम के साथ, इन दोनों में से किसी एक को ही पिक करना ही होगा क्योंकि और कोई अदर है नहीं। सरस्वती पूर्ण गेंदबाजी भी किया, सी चौधरी ये भी गेंदबाजी किया, यहाँ पर बल्लेबाजी करने के लिए आए। इनके अलावा कमला जीएम, मधु डीसी, इनके अलावा कृतिका, ये लोग गेंदबाजी भी करती है, साथ में बल्लेबाजी खास तो नहीं लेकिन बल्लेबाजी मिलेगा सभी को। अब यहाँ से फिर से देखोगे इनकी बल्लेबाजी में ए पी मगर की बात की जाए सोलह का योगदान दिया और एस पून की बात की जाए सरस्वती पून की तो उन्नीस का योगदान दिया। इनके अलावे बसगाई की बात की जाए तो इन्होंने चौदह का योगदान दिया। गेंदबाजी क्या रहा, गेंदबाजी ठीक ठाक तो नहीं रहा। मधु डीसी जरूर एक विकेट ले गए, बाकी सारे के सारे फ्लॉप रहे। अगला देखोगे मेरे भाई फिर से लक्ष्मी चौधरी बयालीस, यानी रन जो है ना इनके ऊपर निर्भर करेगा और बीच में कोई एक चलेगा छोटा योगदान बारह पंद्रह बीस तक का, बस इसी के साथ आप सत्तर अस्सी का स्कोर मान सकते हो क्योंकि ऐसे मुकाबले में गेंदबाजों का बोलबाला बहुत ज़्यादा रहता है। यहाँ पर देख सकते हो मधु डीसी, स्पून और यहाँ से कमला जीएम को एक एक विकेट मिला, बाकी एम राणा को विकेट नहीं मिला लेकिन अच्छी गेंदबाजी की। तो मेरे भाई केपी वुमेन्स का तो आज हम लोगों ने खेल देख ही लिया, तो ज़्यादा ज़रूरी नहीं लेकिन फिर भी यहाँ से देख लेते हैं। ये वाई थारू की बात की जाए चार ओवर बत्तीस रन देकर एक विकेट, एक गुरुंग की बात की जाए चार ओवर पैंतीस रन देकर दो विकेट, ठीक ठाक ये भी गेंदबाज है और कैप्टन बीसी का भी ये दो चॉइस होना चाहिए। जी बोहरा चार ओवर डालेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। त्रिसाना की बात का बल्ले से अच्छा योगदान दिया, साथ में चार ओवर कर रही है, इंपॉर्टेंट रहेगा जीएल का कैप्टन बीसी। रश्मि खड़का की बात करें इनका सिलेक्शन पाँच परसेंट था, हम लोगों ने पिक किया, ठीक ठाक ये आगे ले गया और हम लोगों को वन साइडेड विन भी करवाया। बी थापा है तो बहुत बढ़िया क्वालिटी स्पिनर, चार ओवर डालेगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। बाकी इनकी बल्लेबाजी में देखोगे त्रिसाना ने यहाँ पर 28 का योगदान दिया, अंजू गुरुंग की बात की जाए 10 का योगदान दिया, रश्मि खड़का की बात की इन्होंने भी 10 का योगदान दिया। तो इस प्रकार से इनका चला था। इनके अलावा दोस्तों दोनों टीम जब आपस में खेली वो जनवरी 2023 की बात है, तो यहाँ पर देख सकते हो इस प्रकार से इनका रहा। लक्ष्मी चौधरी ने 33 इनके खिलाफ, सरस्वती पूर्ण ने 30 का योगदान दिया। इस तरह से इन्होंने बल्लेबाजी किया सामने वाली टीम के खिलाफ और यहाँ पर देखो स्कोर एक सौ सैंतालीस पहुँचा दिया, भाई बढ़िया बल्लेबाजी किया। वाई थारू दो विकेटें लेके, एक गुरुंग को तीन ओवर में तीस रन पड़ी, कोई विकेट नहीं। बिन्नू थापा ने यहाँ पर दो विकेटें लेके और रमा को एक विकेट मिला। इनकी बल्लेबाजी में यहाँ पर देखोगे किरण कन्वर दस, इनके अलावा वाई थारू की बात की जाए तेरह, बाकी सारे के सारे फ्लोप रहे। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो कि दोनों एक कांटे की टक्कर वाली टीम तो है।
जी हाँ मेरे भाई, ज़्यादा कुछ नहीं देखेंगे, सीधे कॉम्बिनेशन के ऊपर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले कि यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो मेरे भाई, जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। विकेट कीपर पिक करना है लक्ष्मी चौधरी, विकेट कीपर में टेंशन नहीं लेना, यहाँ से निकलो। बल्लेबाजी में दो बल्लेबाज पिक कर सकते हो, यहाँ से देख सकते हो ए मगर हो गया या फिर यहाँ से एस जी एम हो गया, यहाँ से सरस्वती जी एम। तो इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हो। तीसरा यहाँ पे के कुमारी किरण भी, किरण कुमारी भी बुरा नहीं है। तो ये तीनों सिलेक्शन बेसिस पे, लेकिन तीनों को पिक नहीं करना, तीनों में से किसी एक के साथ जाना है। फिलहाल मुझे ए मगर बढ़िया लगा तो मैंने पिक कर लिया। ऑलराउंडर वाई थारू को तो पिक करना ही है, स्पून को तो पिक करना ही है, इनके अलावे रश्मि खडिका को भी पिक करना है। अभी फिलहाल के लिए मधु डीसी को हटा के रखना है, ए गुरुंग को भी यहाँ से पिक करना ज़रूरी है। इनके अलावा मरा सिनी की बात की, ये भी एक बढ़िया स्पिनर है। बी थापा लास्ट मुकाबले में दो ही ओवर किया, क्या इनके ऊपर विचार किया जाएगा? लेकिन चार ओवर कर सकता है, करेगा तो एक सौ परसेंट विकेटें ले जाएगा, क्योंकि इनका गेंदबाजी अच्छा है। एम राणा इनको अभी ड्रॉप करके चलते, त्रिशाना को यहाँ से पिक किया। अब जो दो प्लेयर लेना है ना वो डिसाइड करेगा। फिलहाल के लिए मैं तो यहाँ से एम राणा को ले लिया हूँ, लेकिन एस भूसल खेलेगा तो ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ये खेलेगा तो इन दो में से किसी कोई एक तो ड्रॉप भी जाएगा। तो एम राणा को फिलहाल पिक किया हूँ। फिलहाल यहाँ से देखा जाए ज़्यादा इधर उधर ना करते हुए मधु डीसी को पिक के लिए कर लिया हूँ। कमला जीएम भी ठीक ठाक है, याद रखना। तो कैप्टन बीसी का चॉइस बहुत ज़्यादा अहम होने वाला है। वैसे तो मैं कैप्टन बीसी इन दोनों के ऊपर चला गया हूँ, लेकिन भैया इन दोनों नहीं और अन्य भी है कैप्टन बीसी का बढ़िया चॉइस। कौन होगा बढ़िया चॉइस, यहाँ से देखो, एक तो यहाँ से बढ़िया चॉइस के मामले में यहाँ से स्पून का नाम आता है, और अगला देखा जाए तो यहाँ से आप त्रिशाना के ऊपर भी जा सकते हो। चलो इनके ऊपर ना जाएं, लेकिन ये तीन ज़्यादा बेहतर है, तीन तीन सॉरी ये तीन ज़्यादा बेहतर है, ए स्पून, वाई थारू, ए गुरुंग। तो इन तीनों के ऊपर हम लोगों को कैप्टन वीसी जाना चाहिए। फिलहाल के लिए मुझे जो लगा, मैंने कल ही रिसर्च करके रखा था, कल के अनुसार ही मैं कैप्टन बीसी इन दोनों के ऊपर जा रहा हूँ। तो फिलहाल के लिए ये टीम सेव कर लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा। कहाँ, अपने Telegram channel domestic playing 11 पे। तो आशा करते हैं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए। आप लोग भी दुआ करो कि हम लोगों का मैच अल्ट्रा क्लीन स्वीप जाए, मिलकर प्रॉफिट कमाए, पैसा कमाए और जमकर खेलते रहे Domestic Playing11 के साथ। मस्त रहो, स्वस्थ रहो। इसी के साथ वीडियो को भी समाप्त करता हूँ।